नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस video में हम डिस्कस करेंगे कि rabitec dsr capsule का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, rabitec dsr capsule को कैसे लेना चाहिए और rabitec dsr capsule की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। rabitec डीएसआर एक ब्रांड नेम है। rabitec dsr capsule के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। rabitec dsr capsule के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रैबिप्राजोल बीस एम जी और डोमपेरिडोन तीस एम जी होता है। rabitec dsr capsule पेट में उत्पन्न होने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है। rabitec dsr capsule का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बदहजमी होने पर, खट्टी डकारें आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अल्सर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर rabitec dsr capsule का उपयोग किया जाता है। rabitec dsr capsule को डॉक्टर एंटीबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है, जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अल्सर हो सकती है। इसलिए इन साइड इफ़ेक्ट्स को रोकने के लिए भी डॉक्टर rabitec dsr capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज़्यादातर एंटीबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफ़ेक्ट्स ना हो, इसलिए आपका डॉक्टर rabitec dsr capsule को एंटीबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा rabitec dsr capsule का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशंस जैसे गैस्ट्रिक अल्सर, एसिड रिफ्लक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी rabitec dsr capsule का उपयोग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिति है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में rabitec dsr capsule की वजह से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में rabitec dsr capsule की वजह से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना, मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में दर्द होना, चक्कर आना व दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा rabitec dsr capsule की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्ज की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक rabitec dsr capsule का सेवन करने से यानी कई महीनों या कई सालों तक rabitec dsr capsule को लेने से शरीर में vitamin C, vitamin B twelve, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना rabitec dsr capsule को दो सप्ताह से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार rabitec dsr capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। rabitec dsr capsule की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब rabitec dsr capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से rabitec dsr capsule को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन डी के लिए हर रोज दस से लेकर पंद्रह मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि rabitec dsr capsule को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर rabitec dsr capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। rabitec dsr capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। rabitec dsr capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। वैसे प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए rabitec dsr capsule का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को rabitec dsr capsule को लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को rabitec dsr capsule को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका rabitec dsr capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।